गांधी आप सबको धन्यवाद और मैं सभी को फिर एक बार नमस्कार करते हुए मेरे भाशन को समात करता हूँ अब आपके सामने राहूल गांधी जी भाशन करेंगे उनकी बात आप सुनिए अबेशा हम भाशन करते हैं है कर देर देर द लिदिए । इल फोनी भाशनना है कि अच्छान लो इसदा बढूंगे अच्छान लो एप फैप देदि देंगे थी थोड़ा जगपनागे अस्टेज पे वरिश नेता, कॉंग्रेस पार्टी के वरिश नेता, विपक्षी धल के वरिश नेता, हमारे प्यारे कार्य करता, भाईयों और बेनों, प्रेस के हमारे मित्यों, आप सब का यहां बहुत-बहुत स्वागत, आप आज यहां बर्फ में खड़े हैं, मगर आप में इससे किसी को सर्दी नहीं लग रही है, आप बारिश में खड़े हुए, कोई भीगा नहीं, गर्मी में आपको गर्मी नहीं लगी, सर्दी में आपको सर्दी नहीं लग रही है, क्योंकि देश की शक्ती आपके साथ है, प्रियांका की बात मैं सुन रहा था, प्रियांका ने कहा, मेरे मेसिज के बारे में प्रियांका ने कहा, नॉर्मली होता नहीं है, मगर मेरे आँख में आशु आए, क्योंकि, मैं कन्या कुबारी से चला, शुरुआत की, और पूरे देश में हम पैदल चले, मैं सच बताओ, आपको अजीब लगेगा, मगर मैं, बहुत सालों के लिए, हर रोज, आट दस किलोमेटर दोड़ता हूँ, तो मैंने सोचा था, देश, कन्या कुमारी से, कश्मीर चलने में इतनी मुश्किल नहीं होगी, मेरे दिल में था, कि यह असान होगा, फिजिकली मेरे लिए, यह मुश्किल काम, मैंने सोचा था, मुश्किल काम नहीं होगा, शाहिद, मैं, काफी वर्जिश करता हूँ, थोड़ा सा हंकार आ गया, जैसे आ जाता है, मगर फिर, बात बदल गई, जब मैं छोटा था, फुटबॉल केलता था, और कॉलिज में जब मैं फुटबॉल केल रहा था, एक बार मुझे बहुत, जोरों से घुटने में इंजरी, इंजरी हुई थी, मैं उसको भूल गया था, घुटने में दर्द नहीं होता था, भूल गया था उसको, दर्द गायब हो गया था, मगर, कन्यार दर्द इसे पाँच साथ दिन बार, घुटने में प्रॉब्लम आई, और जबरदस प्रॉब्लम आई, पूरा हंकार उतर गया, और मैं सोचने लगा, क्या मैं ये जो 3500 किलोमेटर हैं, क्या मैं इनको चल पाऊंगा या नहीं, तो जो मैंने सोचा था, असान काब होगा, वो काफी मुश्किल हो गया, मगर फिर मैंने किसी ना किसी तरीके से, ये काम पूरा कर दिया, बहुत कुछ सीखने को मिला, बहुत कुछ सीखने को मिला, मैं आपको बोलू तो दर्द सहना पड़ा, काफी, मगर सह लिया, रास्ते में, एक दिन मुझे दर्द हो रहा था, काफी दर्द हो रहा था, और मैं सोच रहा था, छे साथ घंटे और चलने हैं, और उस दिन मुझे लग रहा था कि आज, मुझे और एक छोटी सी बच्ची आई, दोड़ती हुए आई मेरे पास, और मुझे कहती है, कि मैंने तुम्हारे लिए कुछ लिखा है, मगर तुम अभी मत पढ़ो, इसको बाद में पढ़ना, और फिर वो मुझे गले लग के भाग गई, फिर मैंने सोचा, अब पढ़ता हूँ, क्या लिखा है, तो उसने लिखा था, कि मुझे दिख रहा है, कि आपके घुटने में दर्द है, क्योंकि आप, जब उस पैर पे वजन डालते हो, तो आपके चहरे पे दिखता है, कि दर्द है, मगर मैं आपको बताना चाहती हूँ, कि मैं, आपके साथ कन्या कुमारी नहीं चल सकती हूँ, क्योंकि मेरे माता पिता नहीं चलने दे रहे हैं, मगर मैं, दिल में, आपके साथ, आपके साइड में चल रही हूँ, क्योंकि मैं जानती हूँ, कि आप अपने लिए नहीं चल रहे हो, आप मेरे ले चल रहे हो और आप मेरे भविश्च के ले चल रहे हो और और उसी सेकंड मैं पता नहीं अजीब सी बात है उसी सेकंड मेरा दर्द उस दिन के ले गायब हो गया दूसरे बात मैं चल रहा था मैं चल रहा था और उस समय उसी समय वहाँ पे थोड़ी सर्दी बढ़ रही थी सुबह का समय था और चार बच्चे आए पता नहीं कहना चाहिए या नहीं तो कह देता हूँ छोटे से बच्चे थे विकारी थे भीक मांगते थे और मेरे पास आये कपड़े नहीं थे मैंने देखा शायद मजदूरी भी करते थे तो थोड़ी मट्टी थी उन पर खेर मैं ये चीज़े देखता नहीं हूँ तो मैं उनके साथ बच्चे लगा गुटनों पर गया ऐसे उनको पकड़ा मैंने क्योंकि मैं उनकी लेवल पर रहना चाहता था और फिर नहीं सुनिये मैं ये बात कहना नहीं चाह रहा था मगर कह दूँगा तो उनको ठन लग रही थी वो काप रहे थे शायद उनको खाना नहीं मिला था छोटे बच्चे मजदूरी कर रहे थे तो मैंने सोचा कि अब अगर ये स्वेटर नहीं पहनते हैं अगर ये जैकेट नहीं पहन रहे हैं तो मुझे भी नहीं पहनना चाहिए इनके पास आपको ऐसे जाना नहीं चाहिए तो मैंने उनसे कहा वो आपसे और मुझसे दोनों से साफ हैं तो देश में कभी कभी ये विचार धरा दिखाई दे जाती है दूसरी बात आपको बता देता हो शायद लोगों को अच्छी ना लगे जब मैं चल रहा था आपने देखा होगा कि बहुत सारी महिलाएं रो रही थी आपने देखा आपको मालूम है क्यों रो रही थी नहीं उसमें से बहुत सारी महिलाएं इमोशनल थी मुझसे मिल कर रो रही थी मगर उसमें बहुत सारी ऐसी भी महिलाएं थी जिन्होंने मुझे बोला कि उनके साथ बलतकार हुआ है उनको किसी ने मुलेस्ट किया है उनके किसी रिष्टेदार ने उनको मुलेस्ट किया है और जब मैं उनसे बोलता था बेहन मैं पुलीस को बताऊँ तो मुझे कहती थी राहुल जी पुलीस को मत बताईए हम चाहते हैं कि आपको ये बात मालम हो मगर पुलीस को मत बताईए हमारा और भी नुकसान हो जाएगा तो यह हमारी देश की सचाई है ऐसी बहुत सारी और में कहानियां आपको बता सकता हूँ तो फिर मैं कश्मीर के ओर आ रहा था और मैं सोच रहा था कि इसी रास्ते पे मैं नीचे से उपर जा रहा हूँ मैं सोच रहा था कि इसी रास्ते से सालों पहले मेरे रिष्टेदार नीचे से उपर आए सुरी उपर से नीचे आए कश्मीर से अलाबाद गंगा की ओर गए और मुझे ऐसे लग रहा था ऐसा लग रहा था कि मैं वापस अपने घर जा रहा हूँ घर मेरे लिए जबसे मैं चोटा था मैं सरकारी घरों में रहा हूँ मेरा अपना घर नहीं है तो मेरे लिए मेरे लिए घर जिसको जो स्ट्रक्चर होता है उसको मैंने कभी घर नहीं माना वो मेरे लिए मैं कहीं भी रह लूँ वो एक इमारत होती है वो घर नहीं होता है घर मेरे लिए एक सोच है एक जीने का तरीका है एक सोचने का तरीका है और यहाँ पे जिस चीज को आप कश्मीरियत कहते हो उसको मैं अपना घर मानता हूँ अब यह कश्मीरियत अब यह कश्मीरियत है क्या यह जो शिफ जी की सोच है एक तरफ और थोड़ी सी गहराई में जाएंगे तो उसको शुन्यता कहा जा सकता है अपने आप पर अपने अहंकार पर अपने विचारों पर आकरमन करना और दूसरी तरफ इसलाम में जिसको शुन्यता यहां कहा जाता है वहां फना कहा जाता है सोच वही है इसलाम में फना का मतलब अपने उपर आकरमन अपने सोच पर आकरमन जो हम अपना किला बना देते हैं कि मैं यह हूँ मेरे पास यह है मेरे पास यह ग्यान है मेरे पास यह घर है उसी किले पर आकरमन करना वही है शुन्यता वही है फना और इस धर्ती पे यह दो जो विचार धाराएं हैं इनका एक बहुत गहरा रिष्टा है और यह सालों से रिष्टा है जिसको हम कश्मीरियत कहते हैं यही सोच बाकी स्टेट्स में भी है गांदी जी वैशनव जन्तों की बात करते थे जिसको हम यहाँ शुन्यता फना कहते हैं उसको गुजरात में वैशनव जन्तों कहा जाता है असाम में शंकर देव जी ने भी यही बात कही करनाटक से हमारे यहां जो लोग आए हैं वहां बसवा जी ने ये बात कही केरल में नराएन गुरू ने ये बात की माराश्टा ने जोती बाय फूले ने जी ने ये बात की और यहां इसको हम कश्मीरियत कहते हैं लोगों को जोड़दा और दूसरों पर आक्रमन नहीं करना अपने आप पर आक्रमन करना अपनी कमी देखना मैंने आपको कहा कि मेरा परिवार कश्मीर से गंगा किया और गया था अलाबाद संगम के बिलकुल किराने किनारे वहाँ पास में हमारा घर है तो जब यहां से वो वहाँ गए उन्होंने कश्मीरियत की जो सोच थी उसको गंगा में डाला था गंगा में ले गए उस सोच को और उत्तर प्रदेश में उस सोच को फैलाया था जिसको उत्तर प्रदेश में गंगा जमुना तैजीब कहा जाता है तो उन्होंने मेरे परिवार ने छोटा सा काम और उस स्विचारधारा को सोच को गंगा में उन्होंने रखा तो मैं यह सोच रहा था जब यहां आ रहा था पैदल चल रहा था और मुझे सिक्यूरिटी वालों ने कहा सिक्यूरिटी वालों ने कहा था कि देखिए आप पुरे हिंदुस्तान में चल सकते हो जमू में भी चल सकते हो मगर आखरी जो चार दिन है कश्मीर में आपको गाड़ी से जाना चाहिए बेनु गोपाल जी ने मुझे कहा पहले और जो और गोड़ाइज कर रहे थे उन्होंने कहा कि इन चार दिन पहले अडमिनिस्ट्रेशन ने कहा कि देखिए शायद डराने के लिए कि देखिए अगर आप पैदल चलेंगे तो आपके उपर ग्रिनेड फिका जाएगा तो मैंने सोचा मैंने सोचा कि ऐसे करते हैं मैं अपने घर वापिस जा रहा हूं चार दिन पैदल चलूँगा अपने घर के जो लोग हैं उनके बीच में चलूँगा और मैंने सोचा कि जो मुझसे नफरत करते हैं उनको क्यों ना मैं एक मौका दूँ कि मेरी सफीद शर्ट का रंग बदल दें लाल कर दें क्योंकि मैं मेरे परिवार ने मुझे सिखाया है गांदी जी ने मुझे सिखाया है कि अगर जीना है तो डरे बिना जीना है नहीं तो जीना नहीं है तो मैंने मौका दिया मैंने का मैं चार दिन चलूँगा बदल दो टी-शर्ट का रंग लाल कर दो देखी जाएगी मगर जो मैंने सोचा था वोही हुआ जमू कश्मीर के लोगों ने मुझे हैंडिनेड नहीं दिया अपने दिल खोल कर प्यार दिया गले लगे और मुझे मुझे बहुत खुशी हुई कि उन्होंने उन सब ने मुझे अपना माना और प्यार से बच्चों ने बुज़ूर्गों ने आसूँओं से मेरा यहां सुवागत किया मैं अब जमु कश्मीर के लोगों से और जो यहां हमारे सेना के लोग काम करते हैं सी आर पी एफ के लोग काम करते हैं उनको मैं कुछ कहना चाहता हूँ सब को जमु कश्मीर के युवाओं को बच्चों को माताओं को सब को CRPF के BSF के आर्मी के जवानों को उनके परिवारों को उनके बच्चों को मैं कहना चाता हूँ देखिए मैं हिंसा को समझता हूँ मैंने हिंसा सही है देखी है जो हिंसा नहीं सहता है जिसने हिंसा नहीं देखी है उसे ये बात समझ नहीं आएगी जैसे मोधी जी हैं अमिच्शा जी हैं आरेसेस के लोग हैं उन्होंने हिंसा नहीं देखी है डरते हैं नहीं डरते हैं देखिए डरते हैं यहाँ पे हम चार दिन पैदल चले मैं आपको गैरंटी दे के कह सकता हूं कि BJP का कोई नेता कोई नेता ऐसे नहीं चल सकता है और आप और इसलिए नहीं क्योंकि जम्मू कश्मीर के लोग इसलिए नहीं क्योंकि जम्मू कश्मीर के लोग उनको चलने नहीं देंगे इसलिए क्योंकि वो डड़ते हैं खेर मैं मैं अपने जमु कश्मीर के लोगों को युवाओं को बुज़ूर्गों को और आर्मी के लोगों को सी आर्पी एफ बीस एफ लोगों को थोड़ा सा बताना चाहता हूँ देखिए स्कूल में था सुबह जोग्रिफी की क्लास में था मैं पढ़ रहा था सामने बैठा था और मेरी एक टीचर आई अंदर आई और उसने का राहूल तो मैं प्रिंसिपल बुला रहा है मैं बदमाश था बहुत बदमाश था जब छोटा था बहन से पूछ सकते हो क्या क्या करता था मैं अभी भी करता हूँ मैंने सोचा प्रिंसिपल बुला रहा है मैंने कुछ गलती की होगी अब मार पटेगी वहाँ पे केनिंग होती थी मैंने सोचा था केनिंग होगी मेरी मगर जब मैं चल रहा था जो तो जिस टीचर ने मुझे बुलाया, उसको देखकर मुझे कुछ अजीब सा लगा, और जब मैं प्रिंसिपल के ओफिस पहुँचा, तो प्रिंसिपल ने कहा, राहुल, तुमारे घर से फून कॉल है, और जब मैंने उसके शब्द सुने, मुझे पता लगया कुछ गल्ट हो गया है, मेरे पैर कहां पे, और मैंने जैसे फून अपने कान पे लगाया, तो मेरे माँ के साथ एक औरत काम करती है, वो चिला रही थी, राहुल, दादी को गोली मार दी, दादी को गोली मार दी, दादी को गोली मार दी, 14 साल का था देखिए ये जो मैं कह रहा हूँ ये जो मैं कह रहा हूँ ये जो मैं अभी कह रहा हूँ ये बात प्रधान मंत्री को नहीं समझाएगी ये बात अमिट शाजी को नहीं समझाएगी ये बात डोवल जी को भी नहीं समझाएगी मगर ये बात कश्मीर के लोगों को समझाएगी ये बात सी आर पी एफ के लोगों को समझाएगी ये बात आर्मी के लोगों को समझाएगी उनके परिवानों को समझाएगी तो मेरे उन्होंने मुझे कहा नाम उंग्मू है उसका उसने कहा दादी को गोली लग गई दादी को गोली लग गई और फिर मुझे गाड़ी में वापस ले गई प्रियंका को मैंने स्कूल से उठाया मैं वापस गई और फिर मैंने वो जगा देखी जहां मेरी दादी का खून था पापा है माँ है माँ बिलकुल हिल गई थी बोलने पा रही थी हाँ पिर पिर क्या हुआ तो जब जो हम लोग है जिन्हों ने हिंसा देखी है ये जो है ना ये इसको हम बिलकुल दूसरी तरीके से देखते हैं ये आप सब के लिए टेलेफोन है ये हमारे लिए सिर्फ टेलेफोन नहीं है उसके बाद छे साथ साल बाद मैं अमेरिका में था और फिर से टेलेफोन आया 21 में टेलेफोन आया जैसे बहुत सारे जैसे जो पुलवामा में हमारे सेनिक मरे थे उनके घर टेलेफोन आया होगा हजारों कश्मीरी लोगों की घर टेलेफोन आया होगा सेना के परिवारों को टेलेफोन आया होगा वैसा है टेलेफोन आया पिता के एक दोस्त थे उन्होंने मुझे फोन किया और कहा राहुल बुरी खबर है मैंने उनसे कहां मैं जानता हूँ पापा मर गए केते हाँ मैंने कहा धन्यवात फोन रख दिया तो मेरा कहना है मेरा कहना है जो हिंसा करवाता है जैसे मोडी जी है अमिच्शा जी है अजीर डोवल जी है RSS के लोग हैं वो इस बात को समझ नहीं सकते हैं वो दर्द को समझ नहीं सकते हैं हम समझ सकते हैं पुल्वामा के जो सैनिक थे उनके बच्चों के दिल में क्या हुआ मैं जानता हूँ मेरे दिल में वो ही हुआ है जो यहाँ पे कश्मीर में लोग मरते हैं उनके दिल में क्या होता है जो फोन कॉल आता है क्या लगता है वो मैं समझता हूं मेरी बेहन समझती है तो कल किसी जर्नलिस्ट ने मुझसे पूछा यातरा का क्या लक्ष है कहा कि यातरा क्या अचीव करना चाती है जम्मू कश्मीर में क्या अचीव करना चाती है मेरे उस समय दिमाग में आया मगरे मैंने कहा नहीं बोलता हूँ, कल भाचन में बूलूँगा यातरा का लक्ष है कि ये जो फोन कॉल है चाहिए आर्मी के हो चाहिए एस सी आर पी एफ के हो चाहिए कश्मीर के लोगों के हो ये फोन कॉल बंद हो जाए कि ये फोन कॉल किसी बच्चे को किसी मा को किसी बेटे को ना लेना पड़े मेरा लक्ष ये जो फोन कॉल है इनको बंद करने का है अब अब देखिए BJP RSS के लोग आक्रमन किस चीज़ पर कर रहे हैं मुझे गाली देते हैं मैं उनका धन्यवाद करता हूँ क्योंकि मैं जो मैंने आपको शुनियता की बात की शिव की बात की उसको मैं समझता हूँ और मैं दिल से उनका धन्यवाद करता हूँ कि जितना भी वो मेरे उपर प्रेशर डालें जितनी भी गाली लगाएं जो भी वो करें उससे मैं सिर्फ सीखता हूँ तो मैं एक प्रकार से उनका धन्यवाद करता हूँ मगर जो मैंने आपको बात बोली पहले चाहे वो कश्मीरियत है चाहे वो वैशनो जनतो है चाहे वो शंकर देव जी हैं बसवा हैं नराइन गुरू है तिरुवलवर हैं जो तमिल नाडू के बड़े पोएट हैं फूले जी हैं और जो कश्मीरियत हैं ये इस विचारधारा पर आकरमन कर रहे हैं और ये जो विचारधाराएं हैं ये इस देश की नीव हैं इस देश की फाउंडेशन है और आपने जो किया जो यात्रियों ने किया हम सब ने किया इस विचारधारा की रक्षा के लिए किया है मैंने ये काम अपने ले नहीं किया मैं ऐसा काम अपने ले कभी करी नहीं सकता हूँ मैंने ये काम मैंने ये काम हमारे कांग्रेसी मित्रों को ये अच्छा ना लगे मगर मैंने ये काम कांगरेस पार्टी के लिए भी नहीं किया है मैंने ये काम और हम सब ये काम हंदुस्तान की जंता के लिए किया है और हमारी कोशिश है हमारी कोशिश है कि जो विचारधारा जो विचारधारा इस देश की नीव को तोड़ने की कोशिश कर रही है जो विचारधारा इस देश की नीव जो विचारधारा इस देश की नीव को तोड़ने की कोशिश कर रही है उसके खिलाव हम खड़े हो मिलकर खड़े हो नफरत से नहीं क्योंकि वो हमारा तरीका नहीं है मोहबत से खड़े हो मैं जानता हूँ कि अगर हम मोहबत से खड़े होंगे प्यार से बात रखेंगे तो हमें सफलता मिलेगी और उनकी जो विचारदारा है उसको हम सिरफ हराएंगे नहीं मगर उस विचारदारा को हम उनके दिलों से निकाल देंगे तो आपने देश की जनता ने हमारा समर्थन किया हमारी कोशिश है कि हमें बीजेपी ने एक जीने का तरीका राजनेतिक तरीका दिखाया है हमारी कोशिश है कि हम एक और तरीका जो हिंदुस्तान का तरीका है महबत का तरीका है वो हम देश को दिखाएं हम देश को याद दिलाएं कि हिंदुस्तान महबत का देश है इज़त का देश है भाईचारे का देश तो हमने जो कहा था छोटा सा कदम लिया है बड़ा कदम नहीं है नफरत के बाजार में महबत की दुकान कुलने की कोशिश की धन्यवाद जेहन हम राहुल गांदी जी को उनके सारे नेशनल ये जो पद्यातरी थे और यहां पर आज के मोके पर जो हमारे मेमान दूसरे पार्टियों से आए थे उनके लीडरान आए थे सी ड़ाप्रिसी के मेंबरान थे मेंबर पारलिमेंट चीफ मिनिस्टर प्रस्पीसी प्रस्वाण